नमस्कार दोस्तों मैं सागर चोदरी और आप देख रहे हमारा अपना चैनल वेट सेशन आज कुछ नया सीखते हैं दोस्तों आज हम बात करेंगे गाबिम पोश्यू के देख भाल के बारे में तो चलो शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले अपने अभी तक मेरे चानल का सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकों को जरूर क्लिक करें जिसे चानल पर आने वाली नए वीडियो की नोटिपिकेशन आपको मिले सबसे पहले दोस्तों गाविंपश्य में सबसे जरूर है पोश्य की रहनी की जगह गाविंपश्य में रहनी के जगह ऐसी होनी चाहिए जिस पर खुली हवा हो बैटने के लिए सापसुत्रा हो जहां पर कीचड मलमुत्र की बास ना आती हो और सबसे महतवपूर्ण बटने वाली जगह पीचे से उपर और आगे से जुकी होनी चाहिए दोस्तों जगह चुनते समय यह याद रखे जिस पर शोर शराबा ना हो जिसे पशु में तांतनाव ना आए दोस्तों इसके आलाव सबसे महतवपूर्ण बाते पशु को 10 से 15 मिनिट हर रोज चलाना जिसे पशु को अचारा अच्छी तरह से पहुच जाएगा और हमारे पशु सोस्त रहेगा जब इसका बयाने का समय नजदिक आता है तो उसे दिक्कत नहीं आएगी इसलिए याद रखना 10 से 15 मिनिट हर रोज चलाना जरूरी है इसके बाद सबसे महतवपूर्ण है गाविम पशु को पानी देना गाविम पशु को दिन में कम से कम 70 से 80 लिटर पानी देना जरूरी है ये मात्रा सर्दी की सबसे कम ज़्यादा हो सकती है जैसे कि सर्दी के मौसम में कम पानी पिता हो और दूप के मौसम में ज़्यादा पानी पिता हो और साथ में याद रखे सर्दी के मौसम में ज़्यादा थंडा पानी ना पिलाए और गर्मी के मौसम में ज़्यादा गरम पानी ना पिलाए इसे पशु को तकलिव हो सकती है दोस्तो साथ में याद रखे गाविम पुशू का चारा पानी का समय और मात्रा एक जैसी रखे ये मात्रा कैसी होनी चाहिए इसके लिए हमने अलग से वीडियो बनाए आप उपर आई बटन में जाकर देख सकते है दोस्तो जब गाविम पुशू को दूद से हटा देना चाहिए याने की गाविम पुशू को दूद नई निकलना चाहिए जिसे आने वाले बैत में पुशू के शरीर में विटेमिन और मिनरल की संचाय हो सके और आगे जाकर आने वाला बैत में पशु अच्छा दूद दे इसके अलावा जब भी गर्मी का मोसम हो तब गाबिन पशु को नहेलाना चाहिए क्योंकि गाबिन पशु के शरीर की गर्मी कमी हो और हमारा पशु सोस है दोस्तो आपके फार्म का जब भी कोई पशु छे मैने के ज़्यादा गाबिन हो तब उसको दुसरे पशु से अलग करना चाहिए और उस पशु का टिका याई और अन्य जानकरी एक कार में लिक कर रखनी चाहिए जिसे हमें सारी जानकरी एक जगह पर मिले जोस्तो गाबिन पशु के खूर की सपाई समय पर करना जरूर है इसके आला पशु के स्तन की सपाई बे अच्छे से करवाए याद रखे जब भी हम दूद निकालना बंद कर देता है उस समय गाबिन पशु को मस्टरटिस होना ये आम बात है इसलिए याद रखे जब भी पोशु का दूद निकालना बंद करे रहे उस समय पोशु का सतन हमेश्चा सेनिटाइज करते रहे जिसे आगे जाकर पोशु में मस्टाटिस ना हो जब भी पोशु का बयाने का समय दो से चार दिन नजदिक आता है तो पोशु को ये अनरजी पुस्तर दवा खिलाए साथ में कैल्σιयम भी दे जिसे पोशु में बयाने के लिए ताकत में महो और साथ में याद रखे, ब्याने से पहले किसी भी गाबिम पशु का दूद ना निकाले, पशु का दूद ब्याने के बाद ही निकालना है, और पहला दूद पशु के बच्छडे को ही पिलाना है, पशु के बच्छडे की कैसी देख भल करने हैं, इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाए आप उपर आई बटन में जाकर ओ देख सकते हैं उम्मेदे आपको वीडियो पसंद आयो बस वीडियो को लास्त तक देखने के लिए धन्याद अभी तक अपने मेरे चलो को सब्सक्राइब नहीं किये सब्सक्राइब कीजिए वेल आइकों को क्लिक कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और आपने दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हम फिर मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई